2018 में किस प्रकार के कट ऑफ आखिर गए हुए थे। अब सवाल यह है कि आखिर कैसे हम इस बार सिलेक्शन पाएं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिनव सिंह और आज हम जानेंगे आखिर 2018 में क्या कट ऑफ गया था और इस बार जो group D RRB group D का एग्जाम होने वाला है उसमें कट ऑफ क्या जा सकता है। ये हम लोग सिर्फ अनुमान लगाएंगे, है ना। तो हम क्या क्या जानने वाले हैं कि 2018 में कट ऑफ क्या गया था, इस बार कट ऑफ क्या जा सकता है और सिलेबस, एग्जाम पैटर्न, आखिर हम कैसे पढ़ें, क्या करें कि हम इस बार सेलेक्ट हो जाएं 100%। बहुत बड़ा मौका है, इसको हाथ से जाने नहीं देना है किसी को भी। जो लोग भी प्रिपरेशन कर रहे हो, कितने समय बाद, वैसे भी इंतजार के बाद एग्जाम डेट भी अभी निश्चित हुआ। अब देखो एग्जाम अभी थोड़ा बहुत कोरोना फिर से बढ़ रहा है, क्या होता क्या नहीं, लेकिन अगर वैकेंसी की बात करें तो एक लाख प्लस, एक लाख से अधिक जो टोटल वैकेंसीज हैं। अप्लीकेशन की बात करें तो वो भी 1 करोड़ से अधिक है, लगभग 1 करोड़ लोग एग्जाम देने की संभावनाएं जताई जा रही हैं। सब नहीं देते हैं, जितने लोग अप्लाई करते हैं हर कोई एग्जाम देता नहीं है। और एग्जाम डेट की बात करें तो जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया हुआ है उस 23 फरवरी ऑनवर्ड्स, मतलब उसके बाद ही शुरू होगा एग्जाम। एक दिन में एग्जाम खत्म नहीं होगा, सब जानते हो, तो एग्जाम चलता रहेगा, चलता रहेगा। सीबीटी मतलब होता है computer based test, computer based online test होगा, एग्जाम होगा आप सभी का। अब सीबीटी से क्या फ़ायदा होता है, नुकसान होता है, तो उसके बारे में चर्चा करूंगा मैं। अगर बात करें दोस्तों 2018 की कट ऑफ की, मैंने इसको खुद लिखा है ऐसे ही। देखो, हमें ये सिर्फ, हमको कहते हैं ना कि हमको सिर्फ चिड़िया की आंख से मतलब है, हमको तो गोल से मतलब है, तो मैंने सिर्फ इतना ही लिया है, इतने में ही आप समझ जाओगे कि आखिर कट ऑफ क्या जा सकता है। पिछली बार क्या गया था, देखो एग्जैक्टली अगर इलाहाबाद रीजन की बात करें, सबका अलग अलग होता है, तो रेलवे में तो 74.5 जनरल का गया हुआ था। और अगर बात करें दोस्तों ओबीसी की, तो आपके सामने है 69.7 गया हुआ था। बात एकदम ध्यान समझने में आपको समझाता हूं। एससी 62.9 और अगर एसटी की बात करें तो 50 गया हुआ था। मतलब कि एसटी के लिए तो मौका है भाई, 50 तक जाएगा। और बात करें एससी की तो उनके भी जनरल के अपेक्षा तो बहुत कम है, 62 है, कहीं कहीं पे कम भी नहीं है, जैसे आपको दिखाता हूं। अजमेर की बात करें तो 73 है, गया हुआ था, ये 18 का है सारा। ओबीसी 70, 63, 60, अहमदाबाद 71, 66, 60, 57, कोलकाता 80, 71, 71। देखो ओबीसी और एससी का दोनों का लगभग कोलकाता में बराबर है। और ये देखो हाईएस्ट अस्सी मतलब बहुत ज़्यादा होता है, वहाँ का हाईएस्ट कोलकाता का गया हुआ था अस्सी, लेकिन हर जगह के अस्सी नहीं गया, देख सकते हो सेवेंटी फोर, सेवेंटी थ्री है ना। गुवाहाटी का सेवेंटी सेवन और पटना का सेवेंटी सेवन, ये भी हाईएस्ट बहुत ज़्यादा है देखा जाए तो। मुंबई का सिक्सटी सेवन, मुंबई का कम ही जाता है। बेंगलुरु का मैं लिया नहीं, उसका भी सिक्सटी टू ही गया था और कम गया था, सबसे कम बेंगलुरु का ही था। और यहाँ पे इस तरह से है। तो ये आपने आपके सामने ये है दो हज़ार अठारह का ऑफिशियल कट ऑफ, यही गया हुआ था, इतने पे सिलेक्शन हुआ था लोगों को। तो जनरल की अब इस बार की हम बात करें अगर दोस्तों, पहले ये समझो कि एग्ज़ाम पैटर्न कैसे होने वाला है इस बार। जनरल साइंस पच्चीस मार्क्स का आएगा, मैथमेटिक्स पच्चीस मार्क्स का आएगा, रीजनिंग तीस मार्क्स का आएगा। और रीजनिंग तीस मतलब आप समझ सकते हो कि सबसे ज़्यादा है, तो सबसे ज़्यादा इस पे ध्यान भी देने की ज़रूरत भी है। आपको बताता हूँ अभी मैं, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स मिला के जो आएगा बीस मार्क्स का आएगा। अब सवाल ये है कि इस बार आखिर कट ऑफ कितना जा सकता है। देखो, पिछली बार फॉर्म भी कम भरे गए थे, वैकेंसी भी कम थी, एक चीज़। दूसरी चीज़, जैसे एक करोड़ लगभग फॉर्म भरे हैं, ठीक है, बहुत लोग तरह तरह अलग अलग बातें बताएंगे आपको, वैकेंसी भी ज़्यादा है, लेकिन एक बात आपको कभी सोचा है आपने, क्या एक करोड़ लोग पढ़ाई भी कर रहे होंगे? इसमें से बहुत लोग ऐसे होंगे जिनको पता भी नहीं होगा कि एग्ज़ाम है, जिनको पता भी नहीं होगा कुछ उसके बारे में, उनको पता नहीं, कहीं मुंबई में नौकरी कर रहे हैं, कहीं दिल्ली में से भर दिया आ गया है, कितने लोग नौकरी पा चुके होंगे कहीं, कितने लोग ऐसे घूम रहे होंगे गाँव में इधर उधर, बस फॉर्म भर दिए हैं। लेकिन एक करोड़ लोग आप सोच रहे हो कंपटीशन में होंगे तो बिल्कुल भी नहीं होंगे, इतना याद दिमाग में लिख कर रख लेना। कंपटीशन में अगर होंगे तो सिर्फ और सिर्फ दस लाख लोग ही नज़र बनाए होंगे बस। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, एकदम हंड्रेड परसेंट सत्य बात है ये। सिर्फ दस लाख लोग ही कंपटीशन में रहेंगे, नब्बे लाख लोग सिर्फ भीड़ होते हैं, भीड़ बढ़ाने के लिए ही होते हैं। और आप जानते हो कि भीड़ जिधर जाती है सफलता उधर नहीं होता है। दस लाख भी कंपटीशन में नहीं रहेंगे भाई। सिलेक्शन तो एक लाख का ही होना है, एक लाख से प्लस थोड़ी सी वैकेंसी है, सिलेक्शन सिर्फ एक लाख का होना है, ये बात आपको मालूम है। तो वो जो एक लाख जिनका सिलेक्शन होगा उनका कहीं अता पता नहीं, शोर शराबा वो नहीं करते हैं, बहुत शांति से पढ़ाई करते हैं और भीड़ से हट के पढ़ाई जो कर रहे हैं वो सिर्फ एक लाख लोग होंगे जिनका सिलेक्शन होगा। दस लाख लोग थोड़ी बहुत कंपटीशन में होंगे, उसमें से एक लाख का सिलेक्शन होगा। और इसमें भी 5 लाख और भी नीचे आ जाएंगे जो थोड़ा बहुत मेहनत कर रहे होंगे लेकिन कर नहीं पाएंगे कुछ भी, इतना जान लेना। मतलब साफ साफ बात यह है कि 90% लोग सिर्फ भीड़ बढ़ाते हैं, 10% लोग ही कंपटीशन में होते हैं। कोई भी एग्जाम हो उसी में कंपटीशन होता है, उसी भाई 10 लोग जब होंगे तो लड़ाई तो तगड़ी होगी, ऐसा नहीं कमजोर, मतलब, मतलब इसे मत सोच लेना कि कम है, लड़ाई तो होगी क्योंकि 10 लोग लड़ने वाले होंगे, इसलिए लड़ाई होगी। अब इस बार इतना याद रखना है कि इस आधार पे आप देख रहे हो तो 75 तो प्लस जाना ही है जनरल वालों के लिए, इससे प्लस तो लाना ही पड़ेगा आपको, है ना, इससे प्लस ही लाना पड़ेगा, कम नहीं। 80 पहुंच जाएगा तो एकदम टेंशन खत्म, लेकिन 75 वाले भी सपने देख सकते हो, क्योंकि भाई इलाहाबाद में 74, 73, 71, मैं ये नहीं कहूँगा कि इस बार कम चला जाएगा, उस बार ज़्यादा था, 3 साल का मौका मिल गया, सब पढ़ लिए होंगे ज़्यादा, ऐसा कुछ भी नहीं है। कौन कितना पढ़ता है मैं जानता हूँ, कौन कितना पढ़ता है। जो लोग पढ़ते हैं वो तो उनका तो सिलेक्शन होगा ही, वैसे भी जो लोग पूरे साल पढ़ते हैं, जैसे 365 दिन लगातार जो डेली पढ़ते हैं उनका सिलेक्शन तो वैसे भी होगा, उनका कोई रोक नहीं सकता है। लेकिन सब ऐसा कहाँ करते हैं, बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो डेली पढ़ते हैं दोस्तों। अब सवाल ये है कि 75 प्लस लाने के लिए, 80 तक लाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, कैसे आ सकता है वो। एक बात याद रखना, ये जो 30 नंबर का रीजनिंग पूछा जाएगा दोस्तों, इसमें से आपको पूरा का पूरा करना ही पड़ेगा। ध्यान समझो मेरी बात को, रीजनिंग बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होगा। और एक बात बताऊं आपको, मैं भी, जो लोग नए हो नहीं जानते होंगे, रीजनिंग और मैथ मेरा फेवरेट है दोस्तों, और मैं पढ़ाता भी हूँ, ज़्यादा नहीं पढ़ाता क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी ज़्यादा नहीं, मतलब ज़्यादा लोग हो नहीं, ज़्यादा डिमांड नहीं करते। अभी ये चैनल तो नया नया मैंने शुरू किया है वैसे ही, तो जितना भी मैंने मैथ वगैरह पढ़ाया है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे भी जो मैं बताऊंगा वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा। क्यों? क्योंकि मैं नहीं चाहता कि दो-दो घंटे पढ़ा के आपका समय बर्बाद किया जाए। मैं 10-15 मिनट का ऐसे छोटी सी वीडियो बनाता हूँ, और इस कहावत है ना कि देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर, तो आपको भी वो चीज़ टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब समय को बर्बाद नहीं करना है, मतलब ये सोचना है आपको कि कम समय में कितना ज़्यादा हम पढ़ लें। अगर आप आधे घंटे में एक टॉपिक को पूरा अच्छे से समझ लिया, कॉन्सेप्ट के साथ कवर कर लिया और उसका एक नंबर मिलता है आपको, तो आधे घंटे में एक नंबर मिला, 10 घंटे में 5 नंबर आप पढ़ाई कर सकते हो। लेकिन यहाँ लोग एक एक महीने पढ़ते हैं तो भी कंप्लीट नहीं कर पाते 5 नंबर भी। क्यों? क्योंकि उनके पढ़ने का तरीका एकदम गलत है। 30 मार्क्स और 25 मार्क्स जो मैथ और रीजनिंग कह दो, दिमाग 55 मार्क्स का आपको बताऊं मैं, इसमें से लगभग लगभग मैं देख रहा था पेपर, 30 नंबर तो ऐसे आएगा जो एकदम इजी रहेगा, मतलब देखते ही उत्तर आप दे सकते हो, लेकिन आपको पता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पता भी हो, नहीं होगा तो भी। मैं बहुत सारे ऐसे सवाल देखा जो एकदम हलवा होता है। अब 25 जो होगा थोड़ा सा आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा, वो भी बहुत ज़्यादा हार्ड, मैंने एक भी सवाल देखा ही नहीं, मैं देखा, लेकिन पढ़ना तो पड़ेगा। एक बात और आपको बता दूं सीक्रेट, ये जो 55 मार्क्स है ये पूरा का पूरा कर सकते हो आप, सही सही कर सकते हो आप, पूरा का पूरा। लेकिन ये दोनों जो 20 और 25 मार्क्स का है, 45 मार्क्स सी और साइंस मिला के, ये कोई भी पूरा नहीं कर सकता है 45 नंबर। बात समझे कि नहीं? मतलब इसको 55 का 55 पूरा आप कर सकते हो और बहुत लोग करेंगे भी, बहुत लोग इसको पूरा का पूरा 55 करेंगे, बहुत लोग करेंगे, और इसको पूरा 45 कोई नहीं कर सकता। कितना भी पढ़ोगे आप, एक आध क्वेश्चन मिल ही जाएगा ऐसा दो चार जो पता ही नहीं होगा आपको। और इसमें क्या होता है, पता है तो तुरंत कर लोगे, नहीं पता है तो नहीं कर पाओगे। लेकिन इसमें है, अगर आपका कॉन्सेप्ट थोड़ा भी क्लियर है तो आप घसीट कर किसी तरह से कर ही लेते हैं लोग, इतना जान लो। अगर आप पढ़े हो तो ये 55 मार्क्स बहुत स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है, ये 55 नंबर आपका ये एक भी नहीं छोड़ना है। उसके बाद बचा ये 45, इसमें से अगर 25 भी पा गए तो जरा सोचो कि आपका 80 नंबर हो जाएगा। और बहुत आसानी से अगर इसमें मेहनत किए रहोगे, जनरल साइंस नाम है तो जनरल साइंस ही पूछते हैं, ये नहीं कि बहुत हाई लेवल का पूछेंगे। ग्रुप डी का एग्जाम है, कोई टीजीटी पीजीटी का एग्जाम नहीं हो जाए कि बायो अच्छे साइंस आपसे पूछा जाएगा, कुछ नहीं। 25 नंबर जनरल साइंस पूछेंगे, छोटी छोटी जो जनरल हमारे जीवन में जो यूजेस होती हैं उसको पूछते हैं दोस्तों। और ये भी करंट अफेयर और जनरल अवेयरनेस भी बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं पूछते हैं, बहुत हिसाब से पूछते हैं, अच्छे से पूछते हैं। बहुत लोग इसमें और इसमें मिला के, जैसे 45 है तो 40 भी करेंगे, मैं जानता हूँ, मतलब 40 35 40 भी कर सकते हैं दोस्तों, 35 40 भी करेंगे भाई। कट ऑफ 75 जाता है, लेकिन कोई कोई पंचानवे भी पाता है, कोई कोई पाएगा 90 से ऊपर भी पाएंगे बच्चे। क्यों, कौन पाएगा? जो 55 इसमें पूरा मार देगा, 30 इसमें मार देगा तो 85 बन गया। तो इसी हिसाब से आप से, मतलब ज़्यादा स्कोर कर सकते हो जो मैंने बताया। इसके अलावा कोई स्ट्रेटेजी नहीं है। मतलब इसको रटो, जनरल साइंस जितना रट पाओ इसको रटो, फंसेगा क्वेश्चन पक्का फंस, मतलब इसमें तो जनरल साइंस तो रट डालो, बहुत जो सामान्य क्वेश्चन होते हैं रट डालो पूरा, फंसेगा पक्का बहुत सारा क्वेश्चन। और इसमें करंट अफेयर्स और जनरल अवेयरनेस, इसमें भी जो पढ़े रहोगे, जो जनरली जो डेली यूज पड़ता है, ये नहीं कि पाँच पाँच घंटे क्लास डेली करते हो तो नहीं, तो, तो आप टाइम बर्बाद कर रहे हो। आप एक सब्जेक्ट के लिए अगर डेली पाँच घंटे क्लास कर रहे हो तो अपना समय बर्बाद कर रहे हो। पाँच घंटे तो पूरा पढ़ के सिलेक्शन पा जाए कोई भी किसी भी एग्जाम में। यहाँ आई ए एस निकाल लेते हैं पाँच घंटे पढ़ के डेली, उतने भी नहीं पढ़ते। तो ये मैं समय बर्बाद, मैं कभी ये नहीं बोलूँ किसी को समय बर्बाद करना है। इस तरह से आप जैसे मैंने बताया, और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, जो भी मैं बताऊँगा एकदम सटीक बताऊँगा, जुड़े रहना मेरे साथ एग्जाम तक, बहुत हेल्प करूँगा आपका मैं, ठीक है। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आप तो जो मैं मैथ रीजनिंग के क्वेश्चन बताऊंगा, टॉपिक बताऊंगा, मुझसे डिमांड भी करोगे तभी, मतलब एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जिम्मेदारी दोगे तभी मजा आता है ना करने में वो चीज़, वो तो समय आने पे होगा, लेकिन मैं डेली कुछ ना कुछ तो पढ़ाता ही हूँ, ठीक है। तो जुड़े रहना मेरे साथ, जो भी सिखाऊंगा एकदम सटीक सिखाऊंगा दोस्तों। जिस टॉपिक में बताऊंगा एक नंबर तो मिल ही जाएगा आपको, मतलब ऐसे बताऊंगा दस पंद्रह मिनट में एक नंबर, ऐसी गारंटी मैं लेता हूँ, ठीक है। तो बस कोई और सवाल हो कमेंट बॉक्स में पूछना, आपका कोई राय हो वो भी कमेंट बॉक्स में देना, डिटेल सिलेबस भी बता सकता हूँ आपको, कहोगे तो भी बता दूंगा मैं, ठीक है। फिर बस इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाना बिल्कुल नहीं भूलना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।